बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बीफ मसाला। ये कैसे बनता है, इसको बनाने की रेसिपी क्या है, आपको दिखाते हैं। सबसे पहले ले लेंगे beef. Beef हमने लिया था 1 किलो, उसको अच्छी तरह से धो लिया था। सबसे पहले देगची चूल्हे के ऊपर रख लिया हमने। अब हम इसमें डालेंगे beef. हमने डाल लिया। अब हम इसमें डालेंगे प्याज।
मसाले,
प्याज हमने लिया था 2 से 3 अदद बड़े साइज़ के।
अदरक,
अब डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, टमाटर 2 अदद, हरी मिर्चें 3 से 4 अदद। प्याज, टमाटर, हरी मिर्चें और अदरक लहसुन का पेस्ट हमने डाल लिया। तो अब हम डालेंगे 1 चम्मच पिसी हुई लाल मिर्चें,
नमक,
नमक हस्बे ज़ायका, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, साबुत ज़ीरा 1 चम्मच,
सूखा धनिया आधा चम्मच, सूखा धनिया आधा चम्मच,
पिसा हुआ सूखा धनिया आधा चम्मच। तमाम मसालों को हमने डाल लिया आपके सामने। अब हम डालेंगे तकरीबन आधा कप पानी।
अदरक आपने
तमाम मसालों को हमने डाल लिया था।
डाल लिया।
अब हम इसमें डालेंगे तकरीबन 2 से 3 कप पानी, ताकि गोश्त हमारा अच्छी तरह से गल जाए।
2 से 3 कप पानी,
अगर आप इसी रेसिपी से बनाएंगे तो बीफ मसाला बहुत अच्छे तरीके से बनेगा।
15 से 20 मिनट का ढक्कन लगा देंगे।
अब हम इसको ढक्कन लगा के छोड़ देंगे तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए, ताकि गोश्त हमारा अच्छी तरह से पक जाए।
15 से 20 मिनट
अभी हम चेक करते हैं, 20 से 25 मिनट हो चुके हैं गोश्त रखे हुए हमें। हमारा beef अच्छी तरह से गल चुका है, आप देख सकते हैं बिल्कुल नरम और मुलायम हो चुका है।
इसमें घी डालेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे घी, आधी प्याली घी,
2 चम्मच, 2 चम्मच
और घी डालकर गोश्त को अच्छी तरह से भून लेंगे।
तो आप देख सकते हैं गोश्त हमारा अच्छी तरह से भुना जा चुका है, हल्का सा घी ऊपर आ चुका है। अब हम बीफ मसाले को डिश आउट कर लेंगे। लें जी, बीफ मसाले को हमने डिश आउट कर लिया। अब हम इसकी कर लेंगे थोड़ी सी गार्निश, ऊपर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इसी के साथ दीजिए हमें इजाज़त। खुश रहिए, अल्लाह हाफिज़।